इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे जो आज का सबसे बड़ा मैच होगा इंडिया वर्स श्रिलंका के बीच देखी काफी बड़ा भी है काफी गजब मेच भी है आपको मालूम होगा हमारी विनिंग अभी बहुत टॉप लेवल पे हैं साल का पहला दिन 20 लाख रुपे की विनिंग साल का दूसरा दिन 21 लाख रुपे की विनिंग और साल का आखरी दिन मतलब 2022 की आखरी दिन दो करोड की विनिंग दो करोड सतर लाग की और ऐसा नहीं है कि मैं जस्ट वीडियो बना रहा हूं तो बोल रहा हूं जो हमारे टेलिग्राम चैनल से बंदे जुड़े हूए हैं जो रेगुलर हमारी वीडियो देखते हैं उनको मालूम होगा अब ये वाला मैच क्योंकि ओविसली बात है आप इंडिया और शिल्लंका का मैच खेल रहे हो तो आपका पहला टार्गेट है कि विन करना तो अगर आप पूरा वीडियो ये ध्यान से देखते हो ना तो मैं गैरंटी देता हूँ आप ये मैच नहीं हार सकते हो लेकिर रैकुष्ट ही है कि आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा क्योंकि मैं आपको इस मैच की हर वो बारीक चीज बता दूँगा जो आपको सिंपल वे में विन करवा देगो और अगर आप ये पूरा वीडियो ध्यान से देखते हो तो जैसे कि आपको मालूम होगा BBL में में कभी 20,000 के giveaway करवाता हूँ, कभी 10,000 के कभी mobile phone का, कभी काफी सारे में giveaway करवाता रहता हूँ अब क्योंकि ये भी कोई छोटा match तो है नहीं बहुत बड़ा match, इंडिया का match तो वैसे बड़ा हो जाता है तो इस वीडियो को अगर आप पूरा ध्यान से देखोगे ना, तो आप लोग फ्री में 9,999 रुपे जीत सकते हो 10,000 ही बोल सकते हो अब ये आप जीत कैसे सकते हो मैं आपको कुछ तरीके बताऊँगा मतलब गीववे होगा ये, अब कैसे जीतोगे जब आप पूरा वीडियो देखोगे ना, ध्यान से तो आपको बता लगेगा, जितने भी गीववे की विनर्स थे, सबको प्राइज मिल गया एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जिसको जिसने विन किया और इसको प्राइज ना मिलाओ, नाइट बे भी मैंने 20,000 का पंकच गुमार को प्राइज ट्रांसफर किया जो मैंने टेलिग्राम पे भी शेयर किया और जो मतलब विनर था उसको बे मिल गया, तो यह अभी तक कोई जो भी विनर ऐसा है नहीं जिसको प्राइज ना मिलाओ, बस यह वीडियो रहेगी, इसका भी जो भी विनर आएगा उसको प्राइज मिल जाएगा, अब यह प्राइज तो मिलेगा, लेकिन इसकी कुछ कंडिशन है, मतलब यह जो गीववे इसकी चोटी सी सबसे चोटी यह है कि गीववे के उनकी लिए हैं जो चैनल के सबस्क्राइबर्स हैं, तो काफी लोग ऐसे होंगे जिन्होंने चैनल सबस्क्राइब नहीं किया होगा, तो सबस्क्राइब सबसे पहला पॉइंट है, सबस्क्राइब कर लेए चैनल को, गीववे क्या है, वो मैं आगे बत तीसरा important point है जो final team होगी ना मेरी देखिए काफी लोग ऐसे हैं जो हमारे नम से fake channel बगेरा भी बनाके रखते हैं ठीक है तो आपको पहली चीज तो उन में join होना नहीं है और जो मेरी final team होगी मैंने अभी आपको एक बात बोली थी कि ये match इंडिया वाला जो match है शिरलंका से य ये मानलो 99% ये match टोस पे ही डिपेंड है अब वो कैसे investment भी टोस पे डिपेंड है अब काफी लोग आपको बोलेंगे भाई जेकपोट मैच है जेकपोट तो मेरे भाई जेकपोट कोई नहीं बता सकता है जब तक आपको ये पता ही नहीं हो कि यार इंडिया बैटिंग कर र जो अब भी आप लोग देख रहे हो ना ये भी टोस पे ही डिपेंड है अंडिया उशिललंका का ये पूरा का पूरा मैच टोस पे डिपेंड है तो ये चीज़ आप ध्यान रखके चलना जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलिग्राम पे मिलेगी लिंक आपको वीडियो के दिस्क्रिप्शन में मिलेगा और वीडियो के फर्स्ट कमेंड में भी आपको टेलिग्राम का लिंक मिलेगा तो जो भी यूजर्स वीडियो देख रहे हैं जो इन जरूर करेना यहीं पर मैं आपको एक पूइंट बताता हूं सबसे बड़ा पूइंट और वह ये कि इस अगर थोड़ा सा केम बचा हुआ टॉइस पर क्योंकि इंडिया नहीं जीतने देगी तिनी तो मेरी गैरेंटी है बस आपको जीतने के लिए आपको सही प्लेयरों को अपनी टीम में इंक्ल्यूड करना है जिसने सही प्लेयर पर किये वहार ही नहीं सकता है तो इन्वेस्ट करोगे तो इन्वेस्टमेंट का सिंपल है जब टीम इंडिया पहले बोलिंग करेगी देन आपका इंवेस्टमेंट रहेगा और अच्छा खासा रहेगा अच्छा खासा मतलब यह भी नहीं क्या पूरा ही लगा दो मिडिया मान के चलो और मैं आपको रीजन दूंगा उस च का बताता हूं पहले देखिए साथ बजे मैंची स्टार्ट होगा और वेन्यू रहेगा वान खिड़ेगा अंदर लाई मेंच अगर आप देखना चाहते हो तो आप होटिस्टार वगिरा पे देख पाओगे ठीक है उसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे टेलिग् इंपोर्टेंट है जो इन जरूर के लिए जिसने नहीं किया है अब देखिए यह बहुत बड़ा बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट है सबसे पहला पॉइंट तो यह कि यह जो अभी आप लोग पिछ रिपोर्ट देख रहे हो ना इससे कहीं जादा इंपॉर्टेंट जो नहीं पिछ रिपोर्ट आएगी टॉस के बाद वो इंपोर्टेंट रहेगी रोल क्योंकि अगर मैं लास्ट जो मैचेस यहां पर हुए है मतलब पिछली कुछ मैच इसकी अगर मैं बात करता हूं तो वहां पर तो बहुत ही शांदार स्कॉर हो आप तो यह मान लो 170 रन तो पता लग जाएगा कि भाई होने वाला क्या है क्योंकि यह कोई टीटेन वगरा तो हैं नहीं कि भाई कुछ भी रेडी कर तो वह चीज नहीं होगी पिछ रिपोर्ट पे ही मैच डिपैंड होगा अगर बैटिंग विट रही तो हम सारे प्लेर जो लेंगे कैप्टन सी व बाकी अगर आप पूछोगे मैच से पुरानी जो चीजे हुई थी यहां पे तो देखें मैं आपको समझाता हूं सबसे पहले तो यह ध्यान देना कि बैटिंग पीछ है ठीक है उसके अलावा एवरेज स्कोर 180 से मतलब यह नॉर्मल मान रहों में इससे उपर जा सकता है इस इंडिया पहले बैटिंग करती है तो और अगर शिरलंका पहले बैटिंग करेगी तो शायद आपको उतना इसकोर ना देखने को मिले ठीक है उसके अलावा यहां पे टोस्विंड़ टीम बोलिंग करेंगेगी और समझ में नहीं आयए तो आप यह समझ लो कि चेज्च करने वाली टीम के विनिंग चांसे ज़ादा है मैंने अभी आपको एक बात बोली थी कि अगर उस टील ये एस शिरलंका के टीम जो है न तोस हार गई तो वो पहले ही मेच हार गई अगर शिरलंका के टीम ने पहले टोस जीत के बेटिंग कर ली तो सेकंड इनिंग में क्या होता है ड्यू आती है अब इनका सबसे मैं बोलर कौन है वानिंदू असरंगा अगर वो विकेट नहीं ले पाएगा वो अगर फ्लोप होगा तो लगबग 90% तो शिरलंका के टीम वैसे हार गई अब सेकंड इनिंग में क्योंकि ड्यू आएगी तो वही तो चीज है ना इसलिए शिरलंका का गेम डिपेंड होगा टॉस के उपर और यही रीजन है अगर शिरलंका के टीम पहले बोलिंग की क्योंकि आपको यह तो मालूम है कि इस मैच में सबसे ज़्यादा कैप्टन सी जो आईगी वह आईगी वानिंदू हसरंगा पर सब सबका कैप्टन होगा अल्मोजट लेकिन मैं उसको एज़ नॉर्मल प्लेयर लूंगा हो सकता है लूं भी नहीं लेकिन देख इतना बड़ा रिस्क तो खराब होगा कि लेना ही नहीं हो क्योंकि अगर वह एक भी विकिट लेके गया बोल्ड भी कर दिया तो सामने वाले का अगर कैप्टन है तो उसके सीधे 70 पोइंट हो जाते तो आपको यह चीज़ तो पता लगी ना कि भाई जो शिर्लंका की टीम पहले बेटिंग की देन वानिंदु हसरंगा का कोई ज़्यादा बड़ा रोल हो गा ही नहीं ठीक है उसके अलावा बॉलिंग रिकोर्ड की बात आती है पैसर्स बहुत अच्छा करते हैं और हार्दीक पांडिया का यह होम ग्राउंड है तो यह भी चीज़ आप ध्यान रखना इस्पिनर्स की अगर मैं बात करता हूं तो उतने अच्छे नहीं रहते जितने पैसर्स होते हैं ठीक है उसके अलावा यह मैं आपको बताए चुक हूं कि टॉस मेन टीम अगे थी और आगी है तो 17 मैच इंडिया टीम जीती है वहीं पे जो श्रिलंका की टीम जीती है recent form की बात आती है, तो last के 5 में से 2 win की ए शिरलętका ने, वहीं पे Indian टीम के अगर मैं form की बात करता हूं, तो last के 5 में से एक draw, 3 win और 1 loss, ठीके, उसकी अलावा अगर मैं बात करता हूं क्यार, Indian टीम से आज कोण-कोण आपको मैदान में खेलते हुए देखने को मिलेगा तो यहां से फर्स्ट हम बात करते हैं इंडियन टीम में आज बहुत बड़े बड़े चेंज़ जैसे ना कोई विराट को ली है ना रोही शर्मा है तो ना केल रहो हो ले मतलब एक नई टीम ही है ठीके यहां से आप लोग को आपनिंग करते हुए दिखेंगे इशान किशन शुबमन गिल के साथ अब हो सकता है कि आपको यहां पे इसी पेलेस में गिल के पेलेस में गायकवार भी दिख जाए बड़ चांसे जिसके हाई है वो है शुबमन गिल इसलिए मैंने गिल को मेंचिन किया बाकी कोई दिक्कत वाली बात ने गायकवार के लेगा तो हम गायकवार को भी लेंगे देखें इंडियन ओपनर तो ड्रॉप करने का सवाल ही ने उड़ता है उसके बाद आएंगे यहां से सूर्य कुमार यादो जब टीम इंडिया पहले बैटिंग करेगे यह ध्यान से सुन लेना जब टीम इंडिया पहले बैटिंग करेगी तो मेरा कैप्टन सूर्य कुमार यादो ही रहेगा और गीववे का क्यूशन नंबर वन इस मैच में सूर्य कुमार यादो कितने रन बनाएगा यह giveaway का पहला क्यूशन है चार giveaway के क्यूशन होंगे जिन में चार सही आंसफर देने पर आप दस जार जीट जाओगे तो giveaway का क्यूशन यह यह आपको just runs लिखने आप यह मत लिखना कि सूरे को यादा हो बराबर रंस जो भी आप mention करें ना only आपको रंस लिखने क्यों मैं आप से रंस पूछ रहा हूं मैं नाम तो पूछ नहीं रहा हूं ना जश्ट आप रंस उसके mention कर देना comment में बाकी तीन giveaway और उनको भी सुन लेना और एक साथ चारों का comment करना ठीक है जो lucky winner मतलब lucky तो क्या जिसका answer सही होगा वो फिरी में जी जाएगा 10,000 बस एक बार फिर बोलना चाओंगा giveaway उन लोगों के लिए जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं उसके बाद अगर मैं बात करता हूं सेकिंड डाउन की तो वो आएंगे दीपक हुडा फिर आएंगे आपके हारदीक पांडिया संजू सेमसन वाशिंग्टन सुंदर हर्शल पटेल युजवेंदर चहल अर्शदीप और उम्रान मलिक अब देखिए इस मैच में आप सबसे पहले ध्यान दीजिए कि कौन कितने ओवर कर सकता है क्योंकि यह सबसे बड़ा पोइंट है तो मैं जिनके चार ओवर एक्सपेट कर रहा हूं और जिनके चांसे हाई है सबसे पहले अर्शदीप के ओवर नहीं कटेंगे जहां तक मतलब मेरा आइडिया और जहां तक पॉसिबिलिटी भी है उसके अलावा दूस चाहल वाशिंग्टन सुन्दर और दीपा गुड़ा दीपा गुड़ा के चांसे बहुत रेरे बोलिंगे बचते हैं तीन प्लेयर सुन्दर पांड्या और यहीं पर युजवेंदर चाहल हाई चांसे है कि चाहल आपको दो ओवर तो मतलब देंगे ही ठीक है और अगर स्प इंडिया टीम बैटिंग करती है तो सबसे बैस्ट ही है जो सूरी कुमार याद हो है ना मेरा तो वही रहेगा लेकिन मैं आपको बता दूँ कि हार्दिक पांड्या अगर आप थोड़ा सेफ खेलोगे तो कैप्टन चलो आप एक काम कर लेना सूरीय के पर इसमें हार्दिक क कर लेना बाकी जो मतला फाइनल चेंजेस होंगे टीम में आपको बता दूँगा तो हमारा कैप्टन जो होगा अभी फिलाल वहार्दिक पांड़ा है लेकिन इंडिया की बैटिंग फर्स्ट पे ठीक है बोलिंग आएगी तो मैं भी आपको बताऊंगा तो इंडियन टीम की अपने देखी इनका रीसेंट परफॉर्मेंस आपने देखा इशान किशन का तो आपको मालूम ही होगा क्या आउट इस्टेंडिंग परफॉर्मेंस था ओडियाई के अंदर उसके अलाव अगर मैं बात करता हूं बेंच की तो राहूल तिरपाटी रितुराज गायकवार अक्षर पटेल मुकेश कुमार मुकेश कुमार एक ऐसा प्लेयर है जो बिना IPL खेले डायरेक्टली टीटवंट इंटरनेशनल खेलेगा अब कई लोग बोलेंग यार मुकेश चोधरी चोधरी नाम आ रहा होगा आपके जो की चेन नहीं में था तो वह अलग था यह अलग ह तो यह अगर खेलता है हाला कि इसके बहुत रेर चांसेज है बहुत जादा लेकिन अगर यह खेलेगा तो IPL से मतलब पहला है यह ऐसा प्लेयर होगा जो बिना IPL खेले टीटवंट इंटरनेशनल खेल रहा हो उसके अलावा चांसेज बनते कि इनके गायक वार के प्लेंग उनमें ओपनिंग में शुब मनिगिन के पहलेच में ओपनिंग करेंगे अमरान मलिक बोलिंग में अष्दीब के साथ डेथ होर्स में हर्षल कभी फिक्स है और इस डीप और सेकेंड़ टीम आपको श्रिलंगा की टीम लेकिन उससे पहले गिव वी का सेकेंड क्यूशन मैं आपको पूछ लेता हूँ, इस मैच के अंदर सबसे ज़्यादा विकेट इंडिया टीम से कौन लेगा? सबसे ज़्यादा विकेट इंडियन टीम से कौन लेगा? बस आपको इस प्लेयर का नाम लिखना है, जैसे कि लाइकली हाईचांसे जर्श हाईच, मतलब जैसे अर्षदीप है, हर्षचल है, इनी के हैं, हाई तो इनी के ही है, कोई हर्षचल भी ले सकता है और अर्षदीप ही ले सकता है तो ये give away का बहुत सिंपल सा question है, second question है अब हम बात करते हैं यहां से आपकी शिरलंका टीम की प्लेंग लिए उनकी शिरलंका की टीम की अगर मैं बात करता हूँ, तो यहां से आपको पाथूम निसंका और कुसाल मेंडिस ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, यह बैटिंग विकिट हैं, तो कुसाल मेंडिस को ड्रोप करना आपके लिए बहुत भारी पड़ सकता है बहुत शांदार फॉम में अभी आपने देखा होगा, जो लंका प्रीमर लीग थी, बहुत अच्छी फॉम में बन्दा, तो आप चीज यह चीज़ ध्यान रखके जलना, कि मैंडिस ओपनिंग करेंगे, निसंका के साथ, धननजाए डीसी लवा आपको वन डाउन उसके बाद अविशका फर्नांडो है, ये भी अभी जो लंका प्रीमर लीग थी उसमें अच्छी खासी फॉम में थे, मतलब मैं बोलूँगा कि एक शांदार इनका रंस आ रहे थे बेटिंग से, ठीक है, फिर आएंगे भानुका राजा पकसा, सबसे बैस्ट इस विकिट पे जो है, श्रिलंका की तरफ से वो यही है, भानुका राजा पकसा, उसके बाद आएंगे डी शानाका जो बोलिंग कर सकते हैं, शानाका एक ऐसा प्लेयर जिसको आप गलती से भी ड्रॉब मत करना, क्योंकि हाई चांसे जे बंदा बोलिंग भी करेगा, और इंडिया के अ श्रिलंका से और अगर किसी को पहला विकेट मिला देन अगर मिलता है न तो भाई ये एक मात रेसा प्लेयर होगा, जैसे मैं एलबोन रिनेगेर्स की तरफ से मैंने बताया था केन रिचर्ड सन, तो ये बड़े नाम के बड़े प्लेयर है, लहरू कुमारा, ये चीछ ध्या क्योंकि स्पिन विकेट तो है नहीं कि दुनीत वगरा खेले, आलगि दुनीत एक अच्छी टच में था लंका प्रीमर लीग में, बाकी देखते हैं क्या पिछ रिपोर्ट आदी है, क्योंकि पिछ रिपोर्ट में सारी चीछे मैंचन हो जाएगी कि विकेट कैसा है, आपनि इतने रन बनाएगा, रन, जश्ट रन्स पूछ रहों मैं आपसे, आपसे नाम नहीं पूछ रहों की भाई, किसके मतलब, आप क्यों रन्स लिख दो कि भाई, भानु का राज़ा पक्सा इतने रन बनाएगा, क्यों रन्स, ठीक है, गिव ओवे के तीन क्यूशन बेटिंग पे, और जो मेरी फाइनल टीम होगी, वो आपको मिलेगी टेलिग्राम चैनल पे, तो जितने भी यूजर्स वीडियो देख रहे हैं, फाइनल टीम के लिए टेलिग्राम जरूर जोइन कर लें, जिसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी है, और जिसका के लिए उनका अगर मेरा वेलेट वेलेंस भी देखोगे ना, यह देख सकते हो, पचास हजार रुपे एड़ किये थे मैंने, सेकिंड अकाउंट है मेरा, फर्स्ट में तो आपको बताइए ना, मैंने डेड करोड का माउंट दिखाया था आपको, जो मैं डेली विड्रो भ अपना कोई काम होता नहीं, यह चीज आपको मालूम होगा, तो जिसने भी देखिए पहली चीज तो लीग लें, डाउलोड नहीं किया ना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हर दिन मेरा प्रोफिट होता है, यहाँ पे लगबाग कभी तीन लाग का, कभी चार लाग का, कभी पांच लाग का, हाना, आप डेली देखते हो यार, मतलब जो बेंदे हम से पहले से जुड़े हो, उनको तो मालूम होगा, तो जिसने डाउलोड नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बहुत बैस्ट है, स्कूटर यहाँ पे, मतलब गैजट ली चालू है, तो आप ज जिसने डाउलोड नहीं किया, वो डाउलोड जरूर कर ले, मैं आपको टीम दिखा देता हूं, जो मेरी रहने वाली इस मेच की, बता तो मैं चुका हूं पहले कि इंडियन टीम बोलिंग करेगी, तो मेरा इंवेश्मेंट होगा, तो मेरी लगबग फाइनल टीम में, अगर मेरे सारे प्लेयर खेले तो, और इंडिया टीम बोलिंग करीद तो, देखिए, इशान किशन हमारे वीसी रहेंगे, कुसाल मेंडिस, मैंने विकिट कीपर में लिया है, बैटिंग में मेरे चार प्लेयर ही जिसमें भानुका राज़ा पकसा, शुबमन गिल, आपके रहेंग को helpful रहेगी, नहीं रहेगी, हाला कि maximum matches में तो रहती नहीं है, यहाँ पर पैसर्स, डेथ में बहुत विकिट लेते हैं, और उनके अलावा, बैट्समें अच्छा करते हैं, तो जिसकी possibility जादा है, मैं उसी काम को किया हूँ, हार्दिक पंडे का home ground है, अच्छा, हमेशा अच चांसे के तीन ओवर से, तीन तो मदब करना ही चाहिए, ठीक है, और वी सी इशान किशन, भाई क्या form में है बंदा, तो मदब बहुत बहतरीन टीम है, अब अपन लोग को चाहिए इंडिया टीम की बॉलिंग, आप मान के चलिए इंडिया बैटिंग कर ले, तो क्या होगा, देन आपका इंवेस्टमेंट कम होगा, तो कुछ नहीं, आपका इंवेस्टमेंट कम होगा, ठीक है, क्योंकि इंवेस्टमेंट ही आपको बता है, ऐसी चीज है, जो सही तरीके से बंदा करेगा, तो ही प्रॉफिट में रहेगा, काफी लोग होते हैं, जो खरा मैचेस में तो बहुत ज़्यादा इंवेस्ट कर देते हैं और अच्छे मैचेस में बहुत कम तो इसलिए मैं इंवेस्टमेंट आपको पहले बताता हूं अब बात आ जाती है गिववे के क्यूस्टन नंबर चार की इस मैच में हार्दिक पांडय के ड्रीम पॉइंट केतने होंगे जो हम से नहीं जुड़े तो फाइनल टीम वहीं मिलेगी मैं ट्राइ करूंगा कि ग्रैंड लिक के कॉंबिनेशन से भी मैं आपको शेर करूं डिस्क्रिप्शन में लिंक के जोइन करेना बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर